कौसंबी के थानों में तयार हुए पिंक ट्वालेट महिला पुलिस कर्मियों और फर्यादियों को होगी सहूलियत कौसंबी के पुलिस एस्ट्रेशन अब पिंक ट्वालेट की सुपिता के सुसाजित कर दिये गए हैं पिंक ट्वालेट बन जाने के बाद अब थानों में तयानात महिला पुलिस कर्मियों और महिला फर्यादियों को ट्वालेट नव होने से दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा कौसंबी के इसकी पहल जिला अधिकारी और पुलिस अधिक्छक ने खुद की पहल से तकरीबन एक साल पहले सुरू किया था जिसमें ग्राम सभा से लेकर जिला अधिकारी अस्तर तक का सेयोग लेकर पिंक ट्वालेट को तयार किया गया है तो उनको ट्वालेट जाने में एक दिक्कत होती है इसको लेके हम लोगों ने एक यूजना चलाई थी इसमें ग्राम प्रधान, जिलादिकारी, गोशांबी सब का सायोग लिया गया सभी थानों पे पिंक ट्वालेट का निर्मार हो गया है वो केवल महिलाओं के इस्तेमाल के लिए उसे हमाई महिला तर्मी भी उस करेंगी और जो भी बाहर से महिला अप्लिकेंट आती है आवेदन अध लेके उनके द्वरब प्रयोग किया जाएगा येक अच्छा नया काफी सहूलियत मिलेगी स्पी प्रदीप गुप्ता के मुताबिक जनपत में बड़ी संख्या में महिला पुलिस कर्मी थानों में तैनात है इसके अलाव महिला फर्यादी भी सिकायती पत्र लेकर थानों में आती है जिसको ट्वालेट जाने में काफी दिक्कत होती थी जिस विभाग के आकड़ों में जिले में कुल 14 पुलिस स्टेशन है जिसमें पात दर्जन से अधिक महिला पुलिस कर्मी थाना अस्तर पर तैनात की गई है इसके अलावा भी मजूदा समय में जागरूपता के क्रम में महिला फर्यादी भी थानों में बड़ी संक्या में हर झाल उस्ती है